जय हिंद, नमस्कार साथियों। आज इस वीडियो के माध्यम से बात करने वाले हैं कि रीट का रिजल्ट है वो कब तक आने वाला है, और साथ ही बात करेंगे हम कि कितने परसेंट डिलीट होंगे और बोनस संख्या वो कितने मिलने वाले हैं। तो सबसे पहले हम मैं बात करूं रीट के रिजल्ट की, तो रीट का रिजल्ट है वो 25 सितंबर तक है वो आ जाएगा आपका कंफर्म रूप से। आप अपनी तैयारी है वो जारी रखें। और अगर आप पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, मैं ऐसे ही न्यूज़ अपडेट लेकर आता रहता हूँ। अब देखो मैं बात करूँ रिजल्ट की, तो मैंने बता दिया कि पच्चीस सितंबर के लगभग में आपका आ जाएगा रिजल्ट। उसके बाद में बात रहती है कि परसेंट डिलीट कितने हो रहे हैं। तो देखो लेवल टू की मैं बात करूं तो लेवल टू के अंदर देखो सात से आठ परसेंट ऐसे हैं जो डिलीट होंगे। क्यों होंगे? क्योंकि विवादित पर्सन है, कुछ लोग बता रहे हैं कि पर्सन ही गलत है, कुछ में ऑप्शन गलत है या दो ऑप्शन सही हो रहे हैं। तो सात से आठ ऐसे पर्सन हैं लेवल टू के अंदर जो डिलीट होंगे। तो आपके अगर ऐसे बन रहे हैं जैसे पाँच मार्क से थोड़े बहुत नंबर कम बन रहे हैं तो आपका चांस है कि आप क्वालिफाई कर जाओगे, क्योंकि पर्सन जैसे डिलीट होंगे उनका भी आपको फायदा होगा, क्योंकि हो सकता है आपकी वो गलत हो। और बात करूँ मैं एल वन की, तो एल वन की बात करूँ तो ऐसे पाँच से सात परसेंट ऐसे हैं जो डिलीट होंगे, तो इनको भी फायदा होगा। उसके बाद में मैं बात करूँ देखो नॉर्मलाइजेशन को लेकर, तो नॉर्मलाइजेशन की मैं बता दूँ आपको आठ अंक है वो मिलने की संभावना है। आठ या नौ अंक है जो आपको बोनस के मिल जाएंगे नॉर्मलाइजेशन के अंदर। जो सेकंड वाली शिफ्ट थी तेईस जुलाई को एल टू के अंदर, उनको ज़्यादा मिलेंगे। उसके बाद में देखो जो थर्ड है फोर्थ है उनको भी मिलेंगे। अभी तक ये अनुमान नहीं लगा सकते हम कि भी सेकंड वाली को मिलेगा, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन की एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें ये होता है कि आपकी शिफ्ट है, आपकी शिफ्ट में अगर सभी विद्यार्थी ऐसे हैं जो मतलब थोड़े से इंटेलिजेंट कम हैं तो सबके नंबर कम बन रहे हैं, चाहे आपकी जो शिफ्ट है वो कितनी आसान क्यों ना हो, तो भी आपको मिलेंगे, क्योंकि उनका एवरेज जो आता है मार्क्स का वो कम आता है और इस वजह से नॉर्मलाइजेशन में नंबर उनको ज़्यादा मिलेंगे। और हो सकता है कि आप जिस शिफ्ट में हो वो बहुत ज़्यादा हार्ड हो, लेकिन फिर भी आप वाली शिफ्ट के अंदर इंटेलिजेंट अगर बच्चे हैं तो आपका जो एवरेज निकलेगा वो ज़्यादा आएगा, तो आपके नंबर कम हो सकते हैं। तो इस बेस पे निकाला जाता है, ना कि, कि पेपर कितना आसान आया इस पर निकाला जाता है। आप कभी भी जाओगे जो नॉर्मलाइजेशन का फॉर्मूला आता है वो इसी बेस पे काम करता है कि भी कोई भी शिफ्ट है उस शिफ्ट में टोटल जो बच्चे हैं उनका एवरेज स्कोर क्या बन रहा है। जिस शिफ्ट में एवरेज स्कोर ज़्यादा आएगा उसके कटेंगे, जिसमें एवरेज स्कोर कम आएगा उसको नंबर ज़्यादा मिलेंगे। तो अभी तक ये नहीं कह सकते कि तेईस वाली जो सेकंड शिफ्ट है वही हार्ड है या बाकी सब आसान आसान थी इसकी तुलना में, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ना मैं कहता ना आप सोचो ऐसा, क्योंकि रिजल्ट आने के बाद में पता चलेगा कि भी कौन सी शिफ्ट में एवरेज कम रहा है, उनको मिल जाएंगे ज़्यादा, और जिनके शिफ्ट में एवरेज स्कोर ज़्यादा रहा है सभी बच्चों का तो उनको नंबर है वो कम कम हो जाएंगे, मतलब कम तो नहीं होंगे लेकिन उनको मिलेंगे नहीं आगे से। तो मैंने बता दिया रिजल्ट है वो पच्चीस तक आ जाएगा आपको, सात परसेंट।